नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है बाईस अगस्त गुरुवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में बुधवार को अनुसूचित जाति व जनजाति के आरक्षण में क्रीमी लेयर पर उच्चतम न्यायालय के फैसले के विरुद्ध भारत बंद की तरह बंद शांतिपूर्ण एवं इसका मिला जुला असर रहा। राजधानी जयपुर समेत प्रदेश के जोधपुर, अजमेर, भरतपुर सहित कई जिलों में बंद के तहत एस सी एस टी से संबंधित कई संगठनों ने रैलियां निकाली। बंद के मद्देनजर कई जिलों में कॉलेज व स्कूल भी बंद रहे और बंद के मद्देनजर लोग अपने घरों से बिना वजह कम ही निकले। प्रधानमंत्री narendra modi दो दिन के दौरे पर पोलैंड पहुंचे। जिस होटल में वे ठहरे हैं वहां भारतीय समुदाय के लोगों ने पीएम मोदी का स्वागत किया। मोदी के स्वागत में डांडिया नृत्य की प्रस्तुति दी गई और पीएम मोदी आज गुरुवार को पोलैंड के प्रधानमंत्री डोनाल्ड टस्क और फिर राष्ट्रपति आंद्रेज डूडा से मुलाकात करेंगे। भारत से रवाना होने से पहले पीएम मोदी ने कहा था कि मैं पोलैंड और यूक्रेन की आधिकारिक यात्रा पर जा रहा हूं। पोलैंड के साथ राजनयिक संबंधों के सत्तर साल पूरे होने के मौके पर यह मेरी यात्रा हो रही है। पोलैंड मध्य यूरोप का हमारा आर्थिक साझेदार है। पोलैंड के बाद पीएम मोदी तेईस अगस्त को ट्रेन से यूक्रेन पहुंचेंगे। इस यात्रा पर उन्होंने कहा कि वह शांति से जंग के समाधान पर राष्ट्रपति जेलेंस्की के साथ अपने विचार साझा करने के लिए उत्सुक हैं। इसके बाद वे ट्रेन से यूक्रेन के लिए रवाना होंगे। जोधपुर रेंज आई जी की स्पेशल टीम ने पेपर लीक मामले में राजस्थान में वांटेड एक और आरोपी को पकड़ा है। पेपर लीक का यह किंग पिंग जोधपुर कमिश्नरेट में दो हज़ार पंद्रह से कार्यरत था और पुलिस के सभी पैतरे जानता था। ऐसे में लंबे समय से फरार चल रहा था। रेंज के साइक्लोनिक टीम पहले स्टील फैकल्टी की मजदूर बनकर हैदराबाद में काम किया और वहां से महत्वपूर्ण सुराग मिला और पता चला कि वह गंगानगर में है। आई जी विकास कुमार ने बताया कि कांस्टेबल शैताना राम दो हज़ार पंद्रह से जोधपुर कमिश्नरेट में कांस्टेबल पद पर कार्यरत था। विभिन्न थानों व विभाग में रहा, ऐसे भी उसे पुलिस की तकनीकी तरीकों से पारंगत था। राजस्थान congress प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा है कि केंद्र सरकार को बैकफुट पर आकर सेबी चीफ को भी पद से हटाना होगा। हिंडनबर्ग रिपोर्ट में यह साफ जाहिर हो चुका है कि सेबी चीफ ने गड़बड़ी की है और हमारी पार्टी इसकी जे पी सी बनाकर जांच की मांग कर रही है। लेटरल एंट्री पर rahul gandhi के मामले को उठाने के बाद जिस तरह का माहौल बना उसमें सरकार को बैकफुट आना था। हम बाईस सितंबर को इस मुद्दे पर ई डी दफ्तर के सामने विरोध करेंगे। सुप्रीम कोर्ट बुधवार को लाइट मोटर व्हीकल लाइसेंस से जुड़े एक मामले की सुनवाई दोबारा शुरू करने को राजी है। इस केस में यह तय किया जाना है कि क्या एल एम वी चलाने का लाइसेंस रखने वाले शख्स को सात हज़ार पाँच सौ से कम वजन वाले ट्रांसपोर्ट व्हीकल को चलाने की इजाजत होगी। इंश्योरेंस कंपनियां ऐसे क्लेम के पेमेंट पर सवाल उठा रही है जिसमें एल एम वी लाइसेंस धारकों के ट्रांसपोर्ट व्हीकल चलाने से एक्सीडेंट हुआ हो। congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे तथा लोकसभा में विपक्ष के नेता rahul gandhi दो दिन की जम्मू कश्मीर की यात्रा पर है और गुरुवार को वे राजधानी श्रीनगर में कार्यक्रमों में पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। दोनों नेता कल श्रीनगर और जम्मू में पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे।
दौसा विधानसभा सीट पर उपचुनाव की सुगबुगाहट के बीच सांसद मुरारी लाल मीणा की बेटी एक सोशल मीडिया पोस्ट ने congress पार्टी के सियासी हलकों में खलबली मचा दी है। दरअसल सांसद के ड्राइवर मुकेश मीणा की बीते दिनों जन्मदिन था, जिसका सांसद और उनकी बेटी निहारिका ने सेलिब्रेशन किया था। इसके बाद निहारिका ने सोशल मीडिया पोस्ट पर लिखा कि दौसा सांसद महोदय जी के ड्राइवर और दौसा से विधायक प्रत्याशी मुकेश मीणा जी को जन्मदिन की बधाई, जिस पर उन्होंने वापस कमेंट बॉक्स में लिखा कि आप सबके विचार जानने के बाद मुकेश जी ने दौसा से चुनाव लड़ने का विचार निरस्त कर दिया है। आम आदमी पार्टी ने बुधवार को जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव लड़ने का ऐलान किया। दिल्ली की खाद्य मंत्री इमरान हुसैन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि पार्टी जम्मू कश्मीर में पूरी मजबूती से चुनाव लड़ेगी। अगर हमारी सरकार बनी तो हम जनता को मुफ्त बिजली और स्वास्थ्य सुविधाएं देंगे और मोहल्ला क्लिनिक बनवाएंगे। मैं जम्मू कश्मीर की जनता से अपील करता हूं कि वे केजरीवाल को एक मौका दें। राजस्थान की सरकार ने प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के लाभार्थियों को बड़ा तोहफा दिया है। मुख्य सचिव सुधांश पंत की अध्यक्षता में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत राज्य स्तरीय स्वीकृति एवं निगरानी समिति और अमृत योजना को लेकर बैठक आयोजित की गई। बैठक में बारह हजार पाँच सौ चौपन नए आवासों की स्वीकृति दी गई, जिसके तहत प्रत्येक लाभार्थी को स्वयं का पक्का आवास निर्माण हेतु एक दशमलव सात पाँच लाख रुपए की अनुदान राशि मिलेगी और साथ ही राज्य सरकार की ओर से पच्चीस हजार रुपए की अनुदान राशि प्रदान की जाएगी। जोधपुर में एक बार फिर से मौसम पलट गया। बुधवार दोपहर जहां धूप थी, वहां अचानक से बादलों ने डेरा डाल लिया। जोधपुर शहर के नवचौकिया झालामंड में तेज बारिश शुरू हो गई है और मौसम विभाग की साइट की माने तो मौसम अचानक फिर करवट बदल रहा है, जिससे लोगों को उमस से काफी राहत मिलेगी। केंद्रीय रेल व खाद्य प्रसंस्करण राज्य मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू ने राजस्थान से गत दिवस राज्यसभा के लिए नामांकन भरा और इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि पूरे देश में इस तरह का माहौल बनाया जा रहा है कि पंजाब में किसान bjp से नाराज है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। पंजाब में किसान bjp से खुश है, लेकिन चंद किसान लीडर अपना पेट भरने के लिए प्रोपेगेंडा चला रहे हैं। दिल्ली में बुधवार को भाजपा पार्षदों ने लगातार हो रहे जल भराव के गठन और अन्य मुद्दों को लेकर दिल्ली की मेयर शैली ओबेरॉय के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। ये पार्षद शैली ओबेरॉय और दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी से इस्तीफे की मांग कर रहे थे। बाड़मेर से इलेक्ट्रिक इंजन से रेलगाड़ियों के संचालन के लिए अभी इंतजार करना पड़ेगा। ट्रेनों को इलेक्ट्रिक सप्लाई के लिए गडरा रोड के बाद बाड़मेर में ट्रैक्शन सब स्टेशन का निर्माण कार्य लगभग अंतिम चरण में है। दोनों एक सौ बत्तीस के V T S S को बिजली कनेक्शन का इंतजार है। गौर करने वाली बात है कि रेलवे अधिकारियों ने इलेक्ट्रिफिकेशन कार्य के दौरान यहां दावा किया था कि जनवरी दो हज़ार चौबीस में बाड़मेर से इलेक्ट्रिक गाड़ियां चलने लगेगी, लेकिन अभी तक गाड़ियों के संचालन का यात्रियों का इंतजार है।
झीलों के नाम से मशहूर लेक सिटी को मानो नजर लग गई है। उदयपुर शहर में हुई चाकूबाजी से छात्र की मौत के बाद तनाव की स्थिति से राहत है। इस घटना के बाद पर्यटकों ने अपनी एडवांस बुकिंग को रद्द कर दिया है। जिस दिन यह घटना हुई थी उसी दिन कई पर्यटकों ने डर के कारण होटल्स खाली कर दिए थे। ऐसे में इससे जुड़े लोगों को काफी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। उदयपुर में अगस्त माह में अच्छी संख्या में पर्यटक घूमने के लिए आते हैं, लेकिन इस वीकेंड पर यह घटना होने के कारण अब होटल्स में सन्नाटा पसरा हुआ है। राजस्थान में साइबर ठगी के शिकार हुए सीकर जिले के चार पीड़ितों को साइबर सेल के दल ने संबल देते हुए ठगी की हुई पांच लाख अड़सठ हजार एक सौ अट्ठानवे रुपए की रकम वापस उनके खाते में जमा करवाने में सफलता हासिल की है। पुलिस अधीक्षक भुवन भूषण यादव ने बुधवार को बताया कि ठगी के शिकार हुए लोगों ने साइबर हेल्पलाइन व साइबर क्राइम पोर्टल पर ऑनलाइन फ्रॉड के मामले में शिकायतें दर्ज कराई थी। उन्होंने बताया कि उनके कार्यालय में पदस्थापित कांस्टेबल ने शिकायतों पर त्वरित कार्रवाई करके संबंधित बैंक और नोडल अधिकारियों से संपर्क करके ठगी की राशि रुकवाकर वापस पीड़ितों के खाते में जमा करवाई थी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ। धन्यवाद।